Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Sugandha Sharma. आज की वीडियो में हम बात करेंगे Intelligence Bureau यानी भारतीय खुफिया विभाग में निकली हुई एक ऑफिसर पोस्ट की वैकेंसी के बारे में। ये वो वैकेंसी है जिसके लिए जब मैं स्टूडेंट थी, मैंने जस्ट अपना कॉलेज ख़त्म किया था और मैं गवर्नमेंट जॉब के एग्ज़ाम्स में अपीयर हो रही थी, तब मैं इसमें अपीयर हुई थी। जब आप एक सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं तो नॉर्मली लोग क्या करते हैं कि जितने फॉर्म्स आते हैं वो सब भरते जाते हैं, क्योंकि सब में जो सब्जेक्ट्स हैं ऑलमोस्ट सेम होते हैं, English, general knowledge, maths and reasoning. तो अगर आप जैसे ल्यूसेंट के बुक से मैं पढ़ती थी, अगर आप एक बार पढ़ लेते हैं जीके ल्यूसेंट से तो आप मोस्टली काफ़ी सारे एग्जाम्स क्रैक कर पाते हैं। But I was very choosy, I was very selective and I was very particular about the exams that I used to appear in. So मेरे बड़े गिने चुने एग्जाम्स थे। इंडियन आर्मी का मैं हर साल फॉर्म भरती थी, which was C D S का एग्ज़ाम, इंडियन एयरफोर्स का हर साल भरती थी which was AFCAT, and ये वाला फॉर्म भरती थी। And before you ask me, yes I used to clear them, मैंने रिटर्न्स क्लियर किए हैं। इसके लिए एस एस बी इंटरव्यूज़ भी मैंने think more than nine ten times, I don't remember the number exactly दिए हैं। सो, ये जो वैकेंसीज हैं मेरे लिए बहुत नॉस्टैल्जिक हैं बिकॉज मैंने भी इसके फॉर्म्स फिल किए हैं। इस वैकेंसी को हम चार पार्ट्स में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इसके बारे में सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स, जैसे फॉर्म फीस क्या है, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, एग्जाम कब होगा and all of that. Second, eligibility criteria, third exam pattern and syllabus, and fourth how to apply for this. So पहला पार्ट डिस्कस करते हैं अबाउट these vacancies. ये वैकेंसीज हैं Intelligence Bureau में, जिसे हम भारतीय खुफिया विभाग कहते हैं, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर आता है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक डिपार्टमेंट है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, जिसकी website M H A dot G O V dot in है, जहाँ से आपको ये फॉर्म्स फिल करने हैं। मैं आपको वेबसाइट डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो उसमें ये वैकेंसीज निकली हुई है। आपको इसको रॉ से कंफ्यूज नहीं करना है, जो आप मूवीज़ में देखते हैं वो रॉ वाला डिपार्टमेंट होता है। This is Intelligence Bureau. जिस पोस्ट पे ये वैकेंसीज निकली हैं ये है असिस्टेंट सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफिसर, जो ग्रुप सी एंड ग्रेड टू की पोस्ट है। सुनने से आपको लग सकता है कि ग्रुप सी ग्रेड टू तो हो सकता है उतनी अच्छी पोस्ट ना हो, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसमें जो सैलरी है वो initially rupees seventy five thousand per month आपकी रहेगी, जिसके बाद आपके प्रमोशंस होंगे एंड जो पे स्केल है वो बढ़ता जाता है, क्योंकि तो बढ़ते बढ़ते ये वन लाख सेवेंटी थाउजेंड तक जाएगी। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो यहाँ पे 995 वैकेंसीज हैं जो डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइडेड हैं और आपके सामने स्क्रीन पे हैं। इसके फॉर्म्स 25 November यानी अभी तीन दिन बाद फिल होने स्टार्ट होंगे। डिस्क्रिप्शन में हो सकता है आपको डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक ना मिले, पर मैं उसको तीन दिन बाद अपडेट कर दूंगी। सो फॉर्म फिल होने से तीन दिन पहले ही मैंने इसके ऊपर पूरी इन्फॉर्मेशन बना दी है, पूरी वीडियो बना दी है। अगर आपको ऐसे ही टाइमली नोटिफिकेशंस चाहिए, यानी जैसे ही वैकेंसी आए आपको फटाक से पता चल जाए, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं तो। उससे आपसे कोई भी जो नोटिफिकेशन है वो मिस नहीं हो जाएगा, बिकॉज कई बार ऐसा होता है कि हम यूट्यूब चलाना ही भूल जाते हैं या हम स्क्रॉल करते वक्त हमें नहीं मिलती वीडियो, तो हो सकता है आपसे उस केस में नोटिफिकेशन मिस हो जाए। So so that you don't miss the notification, आप चाहें तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन हिट कर सकते हैं। सो, अभी तीन दिन बाद इसके फॉर्म फिल होने स्टार्ट होंगे और इसके लिए अप्लाई करने की लास्ट डेट फिफ्टींथ दिसंबर रहेगी। फॉर्म फ़ीस की बात करें तो S C S T and सभी फीमेल कैंडिडेट्स के लिए rupees four hundred fifty and unreserved candidates के लिए ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट्स के लिए रुपीज़ फाइव फिफ्टी इसकी फॉर्म फ़ीस रहेगी। एग्जाम सेंटर्स इसके ऑल ओवर इंडिया रहते हैं और जब आप फॉर्म फिल कर रहे होंगे तो आपको अपनी टॉप फाइव प्रायोरिटीज इसमें देनी है। अब हम सेकंड चीज़ के ऊपर आते हैं जो हमारा सेकंड पार्ट है वीडियो का which is eligibility criteria. सबसे पहले कोई भी इंडियन किसी भी स्टेट एंड सिटी से इसके लिए अप्लाई कर सकता है एंड मेन एंड वुमेन दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए क्वालिफिकेशन में मांगा गया है एनी ग्रेजुएट, यानी कोई भी पर्सन जिसने किसी भी स्ट्रीम में किसी भी ईयर में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, या अगर आप अभी फाइनल ईयर के भी, फाइनल सेमेस्टर के भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने अपने एग्ज़ाम दे दिए हैं या दिसंबर में देने वाले हैं, वो लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। So any graduate can apply for this. आपका कोई सा भी हो, B A, B com, B S C, B B A, M B A, B E, B tech, आपकी डिग्री चाहे कोई भी हो, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऑल्सो आपने अपना क्वालिफिकेशन किस ईयर में कंप्लीट किया है वो भी मैटर नहीं करेगा, इररिस्पेक्टिव ऑफ that आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एज में मांगा गया है कि जिनकी एज 18 से 27 के बीच में है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे एस सी एस टी को 5 इयर्स एंड ओबीसी को 3 इयर्स का एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। Let's come to the third part of this video which is exam pattern and syllabus. Okay, तो सबसे पहले देखते हैं इसका एग्जाम पैटर्न क्या होगा। तीन स्टेजेस में होगा। एक प्री का एग्जाम होता है, एक मेंस का एग्जाम होता है और एक पर्सनल इंटरव्यू होता है। तीन स्टेजेस इसमें होते हैं, हम तीनों को वन बाय वन करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आपका जो प्री का एग्जाम होगा इसमें आपके पाँच सब्जेक्ट्स आएंगे। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के बिगनिंग में ही बताया था, सभी सरकारी नौकरियों में घूम फिर के English, general knowledge, maths and reasoning आता है। अगर आप ऐसी कुछ अच्छी किताबें उठा पाएँ जैसे Lucent for general knowledge, maths के लिए कुछ लोग आर डी शर्मा प्रेफर करते हैं, बट उतना हार्ड एंड फास्ट मैथ्स नहीं आता। टेंथ तक का मैथ्स अगर आपको आता है, और मुझे ऐसा लगता है कि प्रिपरेशन के लिए जो Uh, मैंने जब exams one by one crack करने शुरू किए थे तो मेरी जो स्ट्रैटेजी थी वो ये थी कि पहले मैंने सिक्स से टेंथ तक की एन सी ई आर टी की बुक, सारा social science, science and maths पढ़ा था। उसके बाद जब आप ल्यूसेंट वगैरह से पढ़ते हो तो आपको एड ऑन तो मिलते जाते हैं, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स पता चलते जाते हैं, लेकिन आपका एक जो बेस है वो बिल्कुल क्लियर रहता है। तो टेंथ तक जितना ही मैथ्स आता है, जैसे ज्योमेट्री के क्वेश्चंस आ जाते हैं, अरिथमेटिक के क्वेश्चंस आ जाते हैं, ये सब हम टेंथ तक पढ़ते हैं। तो आर डी शर्मा जितना इन डेप्थ जाने की आपको ज़रूरत नहीं है, but what I am trying to say is that if you are somebody who is preparing for government exams, then just pick up some good books और आप उनको पढ़ें। इंग्लिश के लिए एक बुक खरीद लें, मैथ्स के लिए एक, जीके के लिए एक, रीजनिंग के लिए। मैं इनको इंग्लिश, जीके, मैथ्स, रीजनिंग बोलती हूँ, बट ये अलग-अलग नाम से सब्जेक्ट्स आते हैं। कुछ लोग जीके को जनरल अवेयरनेस कहते हैं, कुछ लोग मैथ्स को क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड कहते हैं, कुछ लोग रीजनिंग को लॉजिकल एबिलिटी की या रीजनिंग एबिलिटी कहते हैं। तो अलग-अलग नाम से बुक्स आती हैं, अगर आप इनको खरीद के पढ़ लें एंड 2024 में आप जो भी गवर्नमेंट जॉब के फॉर्म्स आते हैं उनको फिल करें जिसमें भी आप इंटरेस्टेड हैं, तो I am sure आप डेफिनेटली रिटन एग्जाम तो क्रैक कर लेंगे। ओके, सो, uh, ये पांच सब्जेक्ट्स हैं इसमें, English, general knowledge, maths and reasoning, और एक एक्स्ट्रा सब्जेक्ट है करंट इवेंट्स। सो नॉर्मली जैसे जब मैं सी डी एस एफ कैट का भी एग्जाम देती थी उसमें भी करंट इवेंट्स आते थे, बट वो जी के में ही आते थे। यहाँ पे करंट इवेंट्स का एक अलग से सेक्शन बनाया गया है। तो पांच सब्जेक्ट्स हो गए। हर सब्जेक्ट से इसमें ट्वेंटी क्वेश्चंस आते हैं, यानी, uh, twenty questions and five subjects, so total hundred questions. और हर क्वेश्चन एक नंबर का होता है, तो टोटल हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर होगा। आपको सॉल्व करने के लिए एक घंटा मिलेगा। इतने अच्छे से मुझे इसका, uh, exam pattern kind of I still remember it, that I did not even need to look down, and, uh, yes it is exactly so. हाँ, एक और इंपॉर्टेंट चीज़, इसमें आपकी वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग होती है। अब ये क्या करते हैं, प्री के एग्जाम के बाद ऑलमोस्ट टेन टाइम्स जो कैंडिडेट्स होते हैं उनको रिटर्न में पास करते हैं। तो देखिए इसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं नाइन हंड्रेड नाइन्टी फाइव, उसका टेन टाइम्स यानी nine thousand nine hundred ninety five candidates, almost ten thousand candidates जो होंगे, जो टॉप टेन थाउजेंड कैंडिडेट्स होंगे वो स्टेज वन क्लियर करेंगे एंड स्टेज टू यानी जो इनका मेंस एग्जाम है उसमें बैठेंगे। मेंस एग्जाम इनका डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा जो फिफ्टी मार्क्स का होगा। इसमें essay writing, application writing, precise writing, इस तरीके के टॉपिक्स आते हैं, लेटर राइटिंग, इस तरीके की चीज़ें आती हैं। तो यहाँ पे letter writing twenty marks and essay writing thirty marks का है, यानी फिफ्टी मार्क्स का पेपर हुआ और एक घंटे का आपका पेपर होगा। इसकी कट ऑफ जाएगी सेवनटीन मार्क्स आउट ऑफ फिफ्टी। अब क्या होगा, आपको मेंस क्लियर करने के बाद ऐसा नहीं है सीधा इंटरव्यू देने को मिलेगा। अब आपकी एक छोटी मेरिट लिस्ट बनेगी। छोटी मेरिट लिस्ट मतलब इनिशियल मेरिट लिस्ट बनेगी। आपके प्री एंड मेंस दोनों के मार्क्स ऐड किए जाएंगे और इसमें से जो आधे कैंडिडेट्स हैं उनको बाहर कर दिया जाएगा एंड रेस्ट हाफ कैंडिडेट्स यानी ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड अराउंड कैंडिडेट्स होंगे जिनको इंटरव्यू में बैठने के लिए मिलेगा। तो I hope you understood कि आपको प्री भी क्लियर करना है, प्री के बाद आप मेंस दे पाओगे, मेंस भी क्लियर करना है, मेंस के बाद आप डायरेक्ट इंटरव्यू नहीं दे पाओगे, मेंस अलग से क्लियर करना है और टॉप फाइव थाउजेंड कैंडिडेट्स में अलग से आना है, क्योंकि इसमें लिखा है कि इसके फाइव टाइम्स जो कैंडिडेट्स होंगे उनको इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट किया जाएगा। फिर जो टॉप फाइव थाउजेंड जो भी आप सबके मार्क्स देखे जाएंगे, जो टॉप फाइव थाउजेंड होंगे उनको सेलेक्ट कर लिया जाएगा इंटरव्यू के लिए। फिर एक इंटरव्यू होगा जो हंड्रेड मार्क्स का होगा एंड बहुत अब जैसे जो दूसरे नॉर्मल इंटरव्यूज़ होते हैं इतना सिंपल भी नहीं होता है, बट बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं होता, एकदम यूपीएससी टाइप इंटरव्यू भी नहीं होता, but it's not an interview जहाँ पे आपसे सिर्फ आपके बारे में, आपके शहर के बारे में, आपकी फैमिली के बारे में पूछा जाए। You can definitely expect some GK sort of questions and some, uh, social situation वाले क्वेश्चंस, सम मोरालिटी वाले क्वेश्चंस इंटरव्यू में।
So it's something like that. Hundred marks का वो होगा और फिर एक और फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी जिसमें आपका हंड्रेड मार्क्स आपके प्री से, फिफ्टी मार्क्स आपके मेन से एंड हंड्रेड मार्क्स आपके इंटरव्यू से, यानी टू हंड्रेड फिफ्टी मार्क्स की आपकी एक मेरिट लिस्ट बनेगी। ये इसका पूरा सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। इसका जो सिलेबस है वो इसके नोटिफिकेशन में ही गिवन है। Now how to apply for this, इस पे आते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, या तो देखिए आप Mha.gov.in पे 25th November को जाएं, उसको खोल के देखेंगे, वहाँ पे लेटेस्ट नोटिफिकेशन में आपको उसका ऑनलाइन एप्लीकेशन का मिल जाएगा। या आप वेट करें 25 November को, you can come back to this video. Best चीज़ ये रहेगी कि आप एक अलार्म लगा लें, क्योंकि इतना प्रेशर लेना कि आप याद रखें 25 तारीख तक, और हो सकता है अगर आपसे मिस हो गया तो इसलिए बेटर है कि आप अलार्म लगा लें। 25 November को मैं जो लिंक है ऑनलाइन एप्लीकेशन का वो अपडेट कर दूंगी, क्योंकि तब ये लिंक खुलेगा, अभी से वो लिंक अवेलेबल नहीं है। फिलहाल के लिए मैं आपको इस नोटिफिकेशन का जो pdf है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ से आप जाके चेक कर सकते हैं। इस नोटिफिकेशन को एक बार खुद भी अच्छे से पढ़ के देख सकते हैं ताकि आपको पर्सनल लेवल पे सारे जो पॉइंट्स हैं वो क्लियर हो जाए। So that was all about this video. ये सब इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स थी एंड अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं and I will go through the comments one by one and I will answer all of your doubts. So again thank you very much for watching. इस तरीके के और जॉब्स में अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।